आज की वीडियो में हमने बनाई एक सुपर ब्राइट LED लाइट और इसको कैसे बनाते हैं वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप समझ जाओगे अकसर करके आप जब मार्केट में जाते होगे तो आपने देखा होगा कुछ इस पिरकार के आपको लाइट देखने को मिलती होगी इसे जूमर लाइट भी कहते हैं और ये मार्केट में हैंड मेड हैं ठीके तो यहां से यह जो दो वायर देख रहे हो इसको सप्लाई दी जात यह जो आप मेरे हाथ में देख रहे हो इसको अलफा डोब कहते हैं और डोब का मतलब होता है डारेक्ट आन बोर्ड इसमें किसी भी सर्किट की जरूरत नहीं होती है यह जो पीछे इसमें लॉक दी हुए इसमें सिर्फ दो वायर लगा दीजी आप आपकी जो लाइट है वो चालू हो जाएगी तो हमने सबी लॉक को हटा दिया है और लॉक की जगे पे दो शोल लिंग कर दिये हैं वायर को और इस तरीके से टोटल 22 पीस को हमने तयार कर लिया है अगर आप घर पर लाइट बनाते हो तो सेम इसी तरीके से बनाना जैसा की वीडियो में दिखाया गय है और कनेक्शन मैंने अच्छे से समझाने की कोशिश करिए कि अगर आप एक बार पूरे वीडियो देख लेते हो तो मैं 100% यकीन के साथ कह सकता हूं कि आप अपने घर पर लाइट बना लोगे तो अभी हमें क्या करना है कि लाइट बनाने के लिए इसकी जो ये पीछे की इसको कट करना होगा या निकालना होगा तो आप इसको अपनी मर्जी या जैसी भी आपकी जरूरत हो इसके हिसाब से इसके जो ये वायर है इसको काटके और बाहर निकाल देना है तो फाइनली हमने वायरिंग की कटिंग कर ली है और इसके जो जितने भी ये पीस है वन बा यहां देखिएगा कि हमने फाइनली इसको एकदम सारे पीस रिमूव कर दिये हैं अब जो हमने पीस तयार करे थे वो एक एक करके यहां पर लगा देना है तो अब एक चीज की कंडिशन में आपको यहां बता दूँ कि जब आप वाइरिंग करें तो हमेशा इसमें रेड और ब्लैक कलर का वाइर इस्तमाल करें कनक्शन आसानी से समझने के लिए अभी मेरे पास वाइर नहीं था तो मैंने दोनों ही इसके टर्मिनल को वाइट कलर के वाइर से जोड दिया है तो इसमें आपको साफधानी यह बरतनी है कि इसके सबसे पहले एक एक वाइर को छील लेन रहे हैं हर एक पलेट से उसमें से एक एक वाइर को हम ले लेंगे और उसके सबसे पहले एक वाइर के कनक्शन को हम करेंगे तो यहां देखिए मैंने एक वाइर का कनक्शन कर दिया है अब आते हम दूसरे वाइर के कनक्शन पर तो सबी डोब के दूसरे जो वाइर था उसक कि इसको हमने parallel में करा है series में नहीं करा है तो अगर एक piece भी इसमें खराब हो जाएगा तो पूरी light बंद नहीं होगी बाकी की light जलती रहेंगी और वो अच्छे से काम करेंगी अब finally जो दो wire निकले हुए थे वहां से हम इसको supply दे देंगे और supply देने से इसको pack करने से पहले ह हम एक बार series से चेक करेंगे कि हमारे जो पृतिये LED बल्ब हमने इसके अंदर लगाया है यह डोब वो जल रहा है यह नहीं जल रहा है ठीके तो जैसा कि हम चेक कर रहे हैं हमारे सारे बल्ब इसके अंदर अच्छे से गिलो कर रहे हैं अब finally हम इसको pack कर देते हैं और यहां पर देखिए यह तैयार है वर्क करने के लिए और हमने इसको अच्छे से packing कर दी है अब मैं इसकी डोब को जलाके दिखाता हूं तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना चेपेज को चैनल को सब्सक्राइब फॉलो करना मिलते हैं को और वीडियो में तब तक बना के लगखियो नगयों शे रहा विला करना मिलते हैं को टता हैं को नगयों पत्व लेखियों वह में पत्या तॉलो को अट वाइक क NICK